हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लाई हूँ आपके लिए Navratri Special vrat ki thali. यहाँ पर देखिए, सबसे पहले है कद्दू की मीठी सब्जी, फिर फिर थाली में रखेंगे दही वाली लौकी की सब्जी, और ये है आलू, दही वाली आलू की सब्जी, और फिर सिंघाड़े और कुट्टू के आटा की पूड़ियाँ, फिर यहाँ पर है खीरा और नींबू, और फिर रखेंगे यहाँ पर चिप्स यानी कि पकौड़े, केले के, लौकी के, आलू के और हरी मिर्ची के। और फिर यहाँ रोटियाँ यहाँ रखेंगे जो साबूदाना, आलू, सिंघाड़े के आटे, कुट्टू के आटे से बनी हुई हैं। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। ये लिए हैं सब्जियाँ, और यहाँ पे देखिए मैंने लिया है भिगो कर रखा हुआ पाँच से छः घंटे साबूदाना, और उसे छान लेंगे अच्छे पानी से धो करके, और उबले हुए आलू दो लिए लिया है, और इसे इस तरह से कद्दूकस कर लेंगे सभी को, ताकि जो रोटी या पूड़ी बनाना हो तो उसमें गांठ ना आए। तो देखिए यहाँ पे कद्दूकस हो गया है। तो यहाँ पे कुट्टू का आटा मैंने ले लिया है दो से तीन बड़े चम्मच, और फिर यहीं पे लेंगे हम सिंघाड़े का आटा दो से तीन चम्मच। फिर इसमें हम डालेंगे साबुत जीरा टू पिंच डालेंगे। फिर यहाँ पे हम डालेंगे ग्रीन हरी मिर्ची यहाँ पे डालेंगे दो, और थोड़े से कटे हुए धनिया पत्ता। फिर इसमें डालेंगे सेंधा नमक, व्रत वाले नमक, और काली मिर्च का पाउडर यहाँ पे डाला है वन टीस्पून, और सभी को हम मिला लेंगे इस तरह से। कोशिश करेंगे कि अगर गीला है तो हम पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो आप इसमें हल्का सा पानी छिड़क करके डालिए, पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए आटा हमारा अच्छे से गूँथ गया है। तो यहाँ पे टू टीस्पून यहाँ पे डालेंगे घी और उसको ऊपर से लपेट देंगे ताकि हमारा जो आटा है ना वो सॉफ्ट रहे, थोड़ा सा सूखे ना। और इसे हम गीले कपड़े से ढक देंगे और इसको रख देंगे हम 20 मिनट तक रेस्ट के लिए। और यहाँ पे मैंने पम्पकिन यानी कि कुम्हड़ा ले लिया है और उसे छील लिया है, और इसको हम पतले पतले साइज में हम काट लेंगे इस तरह से। पम्पकिन की मीठी जो सब्जी होती है ना बहुत टेस्टी लगती है। फिर यहाँ पर देखिए लौकी ले लिया है और उसे भी हम छील करके देखिए इस तरह से एकदम पतले साइज में काटेंगे, बारीक से बारीक इस तरह से।
ये हम एक कप काट रहे हैं लौकी की सब्ज़ी ये। और देखिए इस तरह से काट लेंगे, एकदम महीन सा बारीक काट लिया है। और यहाँ पे पैन चढ़ा देंगे और उसमें घी डालेंगे हम टू टीस्पून, दो से तीन चम्मच हम डालेंगे, छोटी चम्मच डालेंगे हम इसमें। फिर साबुत जीरा डालेंगे इसमें वन पिंच, फिर कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे दो। आप तीखा अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकती हैं। जब अच्छे से ये दोनों चटक जाएँगे तो इसमें हम डालेंगे लौकी को और इसे डाल करके हम भून लेंगे। इसमें जितने भी सब्ज़ियाँ हम खाते हैं ना इस व्रत में, हमारे वो पेट को बहुत ज़्यादा ठंडक पहुंचाती हैं। और ये देखिए यहाँ पर मैंने काली मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून ले लिया है और सेंधा नमक भी डाला है हाफ टी स्पून, आप अपने स्वाद के अनुसार ले लीजिए। और देखिए इस तरह से उसे हम ना मीडियम टू लो फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे सब्जियों को। इसमें हल्दी का यूज़ नहीं करते हैं फ्रेंड्स व्रत वाले, नवरात्रि के जो व्रत होते हैं ना उसमें। इस तरह इसमें ना मैं एक कप पानी डाल करके और उसे दूसरे बर्नर पर डाल दी हूँ। यहाँ पे अब कुमड़े की सब्ज़ी बनाऊंगी तो यहाँ पर लिया है घी दो से तीन चम्मच, फिर हरी इलायची छोटी वाली ली हूँ दो, फिर यहाँ पे साबुत जीरा ली हूँ वन टीस्पून। इसमें डालेंगे वन टीस्पून या थोड़ी सी किशमिश डालेंगे। वो मीठी कद्दू की सब्ज़ी बनती है ना तो बहुत टेस्टी लगती है डालने से। तो फिर इसमें डाला है अदरक वन इंच घिस करके, उसको फिर भूनेंगे। फिर यहीं पे हम देखिए डाल रहे हैं किशमिश और फिर इसमें डालेंगे हम काली मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून डाला है मैं, मैंने। फिर यहाँ पे चाट मसाला डालेंगे हम हाफ टी स्पून और फिर जीरा पाउडर डाला है यहाँ पे हाफ टी स्पून और सेंधा नमक। और उसके बाद थोड़े से हम चीनी डालेंगे मीठे के लिए। अगर आप चीनी नहीं खाना चाहते हैं फ्रेंड तो गुड़ डालिए। मैं यहाँ पे टू टीस्पून चीनी का यूज किया है। और इस तरह से देखिए मीडियम टू लो फ्लेम पर एकदम भूनेंगे उसे। यहाँ पे देखिए भून रहा तब तक हमारी लौकी भी देखिए यहाँ पे तैयार है। थोड़ा सा उसमें पानी और डालना पड़ेगा तो उसमें मैंने थोड़ा पानी डाल दिया है। अब ये अच्छे से भून गई है हमारी पम्पकिन यानी कुमड़े की सब्जी। तो उसमें हम देखिए इसे हम एक कप पानी डाल देंगे और इसे धीमी आंच पर पकाएंगे। यहाँ पर देखिए लौकी की सब्जी हमारी अच्छे से देखिए बन गई है, गल गई है। तो इसे हम ठंडा कर लेंगे।
अब यहाँ देखिए ठंडी हो गई है लौकी की सब्ज़ी हमारी। तब यहाँ पे लिया है फ्रेश दही। यहाँ पर फ्रेश दही हम डालेंगे दो बड़े चम्मच। दही डालने से ना व्रत के टाइम दही खाने से पेट जो होती है ना हमारी ठंडी, ठंडक पहुंचाती है तो उसे दही यूज़ ज़रूर कीजिए। और ये देखिए यहाँ पर हमारी लौकी की सब्ज़ी दही वाली बन करके तैयार है, टेस्टी सी। अब देखिए यहाँ पर हमारा कद्दू यानी कि कुमड़ा भी बन करके तैयार है, मीठी वाली कुमड़ा की सब्ज़ी। इसमें हमने धनिया पत्ता थोड़ा सा डाल दिया है। अब यहाँ पे, अब यहाँ बनाते हैं आलू की सब्ज़ी। तो देखिए यहाँ पे दो आलू ले लिया है और उसको ऐसे तोड़ लेंगे हाथों से थोड़ा थोड़ा, हल्की हल्की सी गांठ रहनी चाहिए। तब यहाँ पे कढ़ाई लिए हैं, गरम कर लिए हैं और उसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच घी और साबुत जीरा डालेंगे इसमें। और फिर यहाँ पर कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे दो और अदरक ले लिया है और इसे भी हम घीस लेंगे। व्रत में तो सब्जियों में मसाले बहुत कम पड़ते हैं और ख़ास तौर पे नवरात्रि के जो होते हैं ना उसमें तो बहुत ही कम। तब यहाँ पे देखिए मैं अच्छे से चटक गए हैं, भून गए हैं, तो इसमें मैं डाल रही हूँ काली मिर्च और जीरा का पाउडर डालूँगी, डाली हूँ आधा चम्मच। और यहाँ पर नमक, सेंधा नमक स्वाद अनुसार, और आलू डाल करके इसे भून लूँगी। फ्रेंड्स ये नहीं कि आप एक दिन ही ये सब्ज़ी बना करके सारे खाइए, आप हर दिन अलग अलग सब्ज़ी बना करके खा सकते हैं। और ये देखिए हल्का हल्का ये रेड हो गया है, यानी कि अच्छे से भून गया है, तो इसमें हम पानी डाल देंगे। धीमी आंच पर दो से तीन मिनट तक इसे हम पका लेंगे। और यहाँ पर देखिए चिप्स के लिए, पकौड़े के लिए हमने ले लिया है कच्चा केला और इसे हम ऐसे करके सारे छिलके हटा लेंगे और इसे अच्छे से धो लीजिएगा, उसके बाद इसके छिलके हटाइएगा, फिर उसके बाद इसे पानी में डालिएगा, क्योंकि केला है ना तो वो कल कच्चा हो जाता है काटने के बाद। और यहाँ लौकी है उसे भी मैं छील ली हूँ इस तरह से, छील करके उसे धो करके ही काटेंगे। देखिए यहाँ आलू भी ले लिया है, हरी मिर्ची भी ले ली है और देखिए इस तरह से बीच से उसका चीरा लगा देंगे और इस तरह से देखिए आलू को गोल गोल साइज में काट लिए हैं। और इसी राउंड शेप में अब केले को भी काट लेंगे और लौकी को भी। इसी तरह सारी सब्जियां को हम काट करके रख लेंगे।
देखिए इस तरह से सभी को मैंने धो करके अच्छे से काट करके रख लिया है। अब लेंगे हम सामक का आटा। सामक का जो चावल होता है ना, उसका भी बनता है नवरात्रि में। तो सामक का ये आटा है, मैं ले ली हूँ दो से तीन बड़े चम्मच। और इसमें साबुत जीरा, अदरक, फिर यहाँ पे डालेंगे धनिया पत्ता, सेंधा नमक, काली मिर्च का पाउडर, जीरा का पाउडर, और फिर इसमें डालेंगे चाट मसाला और सभी को मिला लेंगे थोड़े थोड़े पानी डाल करके ना। इस तरह का पकौड़े का जो घोल होता है, नॉर्मल पकौड़े का घोल, उस तरह से इसे हम तैयार कर लेंगे और सारी सब्जियों को डाल लेंगे। डाल करके अब इसे हम छानेंगे। आप कोई भी वनस्पति जो ऑयल है जो खाते हैं तेल पूजा के टाइम, आप उसमें सभी पकौड़ों को छानिए। और यहाँ पे मीडियम फ्लेम में सभी को मैं छान रही हूँ। मीडियम फ्लेम पे इसको, मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे छानिएगा। तीन से चार मिनट लगेगा एक साइड से इसे पकने में। और फिर दोबारा इसको पलट करके ब्राउन होने तक भून मतलब डीप फ्राई कीजिएगा रेड होने तक। ये बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं ये पकौड़े, सामक के जो पकौड़े होते हैं ना, बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं उसे। देखिए हमारा पकौड़ा बन करके तैयार हो गया है। अब देखिए यहाँ आलू है ना, आलू आप इस तरह भी खा सकते हैं आलू को पूड़ी रोटी के साथ, लेकिन मैं इसमें फ्रेश दही डाल रही हूँ। यहाँ पे दही मैं दो बड़े चम्मच डालूंगी। दही खट्टी नहीं होनी चाहिए, एकदम फ्रेश होनी चाहिए। आलू में इस तरह दही को डाल करके हम मिला लेंगे, थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल करके। अब देखिए ये आलू वाली टेस्टी सब्जी भी हमारी बन करके तैयार है। अब देखिए यहाँ पे पकौड़े कितने यमी टेस्टी दिख रहे हैं और सारे कुरकुरे हैं। अब यहाँ पे देखिए आटा हमारा अच्छे से 20 मिनट रेस्ट हो गया था, तब उसका हम इस तरह से छोटे-छोटे लोई काट लेंगे पूड़ियों की। और अगर थोड़ा सा गीला हो जाता है तो आप उसके ऊपर कुट्टू का आटा या सिंघाड़े का आटा आप ये कर सकते हैं, डस्ट डस्टिंग कर सकते हैं उसे। अब देखिए मैं एक पॉलीथीन ले ली हूँ, उसके ऊपर कोई भी पॉलीथीन ले लीजिए, उसको अच्छे से साफ़ कर लीजिए और इसको ना घी लगा करके या कोई भी तेल जो आप व्रत में खाते हैं उसको लगा करके इस तरह से कढ़ाई में डालिए। इस तरह से ना जब आप इस पॉलीथीन के ऊपर इस तरह से बनाइएगा ना तो हाथों में बहुत जल्दी से आ जाते, चिपकते नहीं हैं कहीं भी। तो देखिए कितने जल्दी जल्दी बन जा रहे हैं पूड़ियाँ। अब इसे भी हम फ्राई कर लेंगे पूड़ी को। पूड़ी पूड़ी को ना हम मीडियम टू लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे ताकि हम अंदर से वो अच्छी तरह से पक जाए। इस तरह से देखिए निकाल लिए हैं सारी पूड़ियाँ हमारी बन के तैयार है। इसी आटे का आपको मैं रोटी बना करके दिखा रही हूँ। रोटी भी देखिए इसी तरह से बनाएँगे। एक प्लास्टिक के ऊपर थोड़े से घी लगा करके उसको और इस तरह से हाथों से उसको प्रेस करते हुए रोटी का शेप दे दीजिए और तवे पर इसे थोड़े थोड़े घी डाल करके आप रोटी को बना लीजिए। अगर आप घी नहीं खाना चाहते, कोई प्लेन रोटी खाना चाहते हैं तो आप बिना तेल और घी के भी बना सकते हैं। और देखिए, इसी तरह सेकंड वाला रोटी भी मैं तैयार कर ले रही हूँ। तवे को ना अच्छे से गर्म कर लीजिएगा, तभी वो बनेगी, नहीं तो अगर गर्म नहीं रहेगी ना तो चिपक जाएगी रोटी इसमें। तो तवे को अच्छे से गर्म करके उसमें हल्का सा घी लगा करके तभी इस आटे को रखिएगा। तो देखिए हमारी रोटी बन के तैयार है। और ये देखिए स्पेशल थाली हमारी नवरात्रि की तैयार है फ्रेंड्स।